दोस्तो जब भी हमें एक mobile लेने जाते हैं तो हमें यह नहीं समझ में आता है कि हम कौन सा mobile लें टेक्नलोजी इतनी advance हो गई है कि हमें marketing terms समझ में नहीं आते हैं किस RAM को हमें चूज करना है किस processor को हमें चूज करना है battery क्या होनी चाहिए camera कितना होना चाहिए screen resolution क्या होनी चाहिए यह सब terms हमारे समझ के बाहर है यह हमारे दोस्त जब जाते हैं या पूछते हैं कि यार phone लेने जा रहे हैं चीजों के अलावा और कौन कौन से चीजों होती है जो हमें mobile लेते वक्त देखनी चाहिए तो आज का वीडियो इसी topic पे है और आप देखते रहे हैं और आज आपको यह पता चल जाएगा कि जब आप mobile लेने जाते हैं तो कौन से mobile अपने लिए बेटर तरीके से आप चूज कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं दोस्तों सबसे पहली चीज होती है बजट आप अपना बजट डिसाइट कर लीजे कि किस बजट में आपको फोन लेना है उस बजट से बिलता जुलता कोई भी ब्रेंड आप चूज कर लीजे सेंटम नोकिया वीवो हो गया ओपो हो गया तो आज तो आपको पता है आपको data हम ऐसे प्रोशेसर देखना होता है कि अपने तो आप प्रोशेसर जो होता है वो गीगा हर्स में आते हैं और िमलाल मार्के2 चल यह है अभी करेंट ली और फिलाल मार्के तूले नावज टू पर में चलतल पर आपको डिक्कत नहीं होगी और यह processor भी core जैसे dual core,quad core,penta core,hexa core तो core होता क्या है, जैसे dual core मतलब हो गया कि दो हाथ,quad core हो गया मतलब कि चार हाथ तो दो हाथ है और चार हाथ है तो जितना ज़्यादा core होगा उतना ज़्यादा पार्शली एसिसेटली आपका mobile काम करेगा जो तीसरी चीज हो गई अचा प्रोसेसर में भी आपको यह जानना होगा कि प्रोसेसर तीन बड़ी कंपनिया मिलके बनाती है पहली कंपनी जो आती है आम कोटेक्स दूसरी जो है वो मीडिया टेक्स और तीसरी जो है कॉलकम जो स्नैपड्रेगन के नाम से बनाती है तो आपको क्या करना है, Snapdragon चूज करना है, Snapdragon काफी अच्छी कमपनी है और Snapdragon में भी आपको ये देखना है कि कौन सा वर्जन आपको मिला है अपडेटेड वर्जन आप लेंगे तो आपको बेटर हैगा जैसे Snapdragon एक बनाती है 625, 625, 832, 835 ऐसे ऐसे करे आता है तो आप Google कर लीजिए और देख लीजिए कि जब मोबाइल ले रहे हैं तो उस समय का लेटेश ये अपडेटेड वर्जन कौन सा है तो वो कमपनी आप चूज करिए Snapdragon अच्छी कमपनी वैसे 15,000 के उपर उपर तक के फोन में आपको Snapdragon का ही प्रोसेसर देखने को मिलेगा और ना मिले तो आपको नहीं लेना चाहिए दोस्तों जो दूसरी चीज होती है प्रोसेसर के बाद वो हमें RAM देखनी होती है RAM क्या होता है Random Access Memory इसका फूल फॉर्म है RAM 2GB से कम आप एवाइट करें उसके इलाबा आप यह ध्यान रखे कि आपको जो RAM 2GB मिल लेए पूरी की पूरी आप यूज़ नहीं कर पाएंगे कुछ RAM रिजर्व होती है जैसे 2GB RAM अगर आपको मिल लेए तो 1.5GB ही आप यूज़ कर पाएंगे यह समझ जेजे जे कि छोटा G. गिलस और इक बड़ा साटा बड़ गिलास में ज्यादा पानी भर पाएंगे ज्ते गिलास में कम पानी भर पाएंगे कम नर या पर आप बहा वैसे तो मार्केट में 5000 ms की बैटरी भी आ गई है तो बैकप उते ज्यादा मिलेगा जितना ज्यादा बैटरी लेंगे उसने ज्यादा देर तक आप काम कर पाएंगे तो बैटरी के बारे में ज्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है बैटरी के बाद जो चौती चीज आती है वो होती है तो कैमरा तो सक्कुछ आफको फहले वीडियों बताचुकिए अब्स तब ही के लिए जान लीrek पर दो मुबाईल सतारी में पंदर में 15 př AHring ढमने लिए और दोनों चाहिए और फोटोफे है तो एक काफी अच्छी फोटो आएगी और एक थोड़ी डल फोटो आएगी ऐसक क्यों होता है कि गापीस से बराबर ए कर दोनों में से पिक्चर अनी चाहिए तो इसका मतलब यह होता है कि मेगा पिक्चल के इलाव़ भी और सरह होता है तो आप देखिये लिंक में है डिस्क्रप्शन में है लिंक में ने दिया है आप हम से जाके पहला वीडियो था वह जरूर देखें डोष्ट्र छाथ पर आप लेंगे मोबाइल तो ठीक है किपी आई इसके बारे में भी हम आपको बता देंगे अभी इस वीडियो पर देंगे लंबा हो जाएगा तो पीपी आई अभी के लिए इतना जान लिए आपको पाइसर ग्लाफ आपको मिल रहा है तो उसके उपर आप टेंपर जरूर लगवाइए आपका मोबाइल और पुरच्चित हो जाएगा अगर आप जो मोबाइल चूस कर रहे हैं उसका सर्विस सेंटर आपके स्टेट में हो तो काफी अच्छा है और सहर में हो तो बहुत अच्छा है दोस्तों GSM Arena एक वेबसाइट है जहां पर फोन के रिव्यू दिये जाते हैं तो आप वहां विजिट करिए आपको जिस ब्रैंड का मोबाइल चाहिए आप वहां जाकर के टाइप किजिए देखिए क्या लोगों ने रिव्यू दिये हैं और उसके बाद ही फोन लीजे फोन यू पर एक बहुँ सिने किजिए मुबाइल हैं वहां जाओवात हैं मुआ का लिव्यू 5verseव जाओट हैं झाल visit